आप सभी लोग आजकल एक शब्द काफ़ी चर्चा में सुन रहे होंगे, वो है राजद्रोह। और आपको बता दूं कि अगर आप लोगों ने आज़ादी के पहले का भारत का इतिहास पढ़ा होगा तो आप सभी को मालूम होगा कि अंग्रेजों के खिलाफ अगर कोई भारतीय कुछ बोलता था, कुछ लिखता था या उनका विरोध करता था तो आप देखते हैं कि उस समय भी राजद्रोह का मामला दर्ज हो जाता है। और आप देखिए कि महात्मा गांधी और बाल गंगाधर साहब पर भी मामला दर्ज किया गया था। और आज के समय में ही आप देखिए आज़ाद हो चुके हम लोग, संविधान के भाग तीन में आपको मौलिक अधिकार भी दिए गए, आपको बोलने की स्वतंत्रता दी गई है, आपको बैठक करने की स्वतंत्रता दी गई है, आपको लिखने की स्वतंत्रता दी गई है। लेकिन आप सभी जानते हैं कि अभी भी अगर आप लोग सरकारों के खिलाफ कुछ बोलते हैं, कुछ लिखते हैं, उनसे सवाल करते हैं, तो आपके ऊपर भी राजद्रोह का मामला दर्ज हो जाता है। एक रिपोर्ट आपको बताता हूं कि किस तरह से आप देखिए इन कानूनों का दुरुपयोग करती हैं हमारी सरकारें। आप देखेंगे कि national crime record record bureau, जिसे आप लोग NCRB कहते हैं, इसकी 2020 में एक रिपोर्ट आई हुई थी और इसमें कहा गया कि 2018 में राजद्रोह के 70 कितने 70 केस दर्ज हुए, जिनमें एक भी व्यक्ति को सजा नहीं हुई। फिर आप देखेंगे 2019 में तिरानवे मामले दर्ज हुए और केवल दो व्यक्तियों को सजा हुई। इसमें 2020 में तिहत्तर मामले दर्ज हुए, लेकिन किसी को सजा नहीं दी गई, कोई आरोप सिद्ध नहीं हो पाया। आप सभी जानते हैं कि आरोप लगना बहुत नॉर्मल सी बात होती है, हम आप पर किसी पर भी आरोप लग सकता है, किसी तरह का भी आरोप लग सकता है, लेकिन आरोप सिद्ध होना और आरोप लगना, इन दोनों के बीच जमीन आसमान का फर्क आपको देखने को मिलेगा। हमारे देश के कई आप देखेंगे पत्रकारों पर भी राजद्रोह का मामला दर्ज हुआ था। और आपको एक और बात बता देता हूं कि आप सोचिए कि 1870 में ipc की धारा धारा 124 ए में शामिल किया गया था राष्ट्र राष्ट्रद्रोह या राजद्रोह। आप समझ रहे हैं कि 1870 उस समय के कानून को आज भी हम लोग मान रहे हैं। उस समय जो कानून बनाया गया था वो अंग्रेजों ने अपनी सहूलियत के लिए, हमारे देश के नागरिकों का दमन करने के लिए इस कानून का गठन किया था। और आप देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट में भी पेंडिंग में पड़ा हुआ है और कई विद्वान ये भी कहते हैं कि आज के समय में इसकी क्या ज़रूरत है, ये तो अंग्रेजों के समय का कानून है, हम लोग आज़ाद हो चुके हैं। तो आज हम लोग राजद्रोह पर एक सामान्य चर्चा कर लेंगे और इस तरह के क्वेश्चंस अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी परीक्षाओं में पूछे जाने की पूरी संभावना रहती है। और वैसे भी अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी भी नहीं कर रहे हैं तब भी मुझे लगता है कि इस तरह का जो भी एक्ट रहता है, जो भी शब्द रहते हैं, ये आपकी ज़िंदगी में काफ़ी मायने रखते हैं। और जब आप लोग न्यूज़पेपरों में पढ़ते हैं, सुनते हैं, तब मुझे लगता है कि आपकी भी दिलचस्पी बढ़ती है कि आखिर ये मामला है क्या, समझ रहे हैं आप लोग।
तो इसमें आप देखिए कि ये हमारा प्यारा भारत है, क्या है, हमारा प्यारा भारत है। और सरकार ने राजद्रोह के अपराध से निपटने वाली भारतीय दंड संहिता की धारा 124 ए की संवैधानिकता, संवैधानिक वैधता को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर अपना लिखित जवाब देने के लिए और समय मांगा है। एक बात आपको साफ बता देता हूं, वर्तमान सरकार केंद्र में किसी की भी हो, राज्य में किसी की भी हो, वो अपने हित के लिए कानूनों का दुरुपयोग करती है, तमाम एजेंसियों का दुरुपयोग करती हैं और करती आई हैं। तो इसमें कोई आप लोगों को आश्चर्यचकित नहीं होना चाहिए कि वर्तमान सरकार ही इस तरह के कानून का दुरुपयोग कर रही है। 2021 में भारत के मुख्य न्यायाधीश सीजीआई ने सवाल किया था कि महात्मा गांधी और बाल गंगाधर तिलक के खिलाफ इस्तेमाल किया गया एक औपनिवेशिक कानून आजादी के 75 साल बाद भी लागू भी कानून की किताब में क्यों बना हुआ है, इसे हटा क्यों नहीं दिया गया है। और मुख्य न्यायाधीश ने यह भी कहा था कि सरकार द्वारा देशद्रोह या भारतीय दंड संहिता की धारा 124 ए का दुरुपयोग किया जा सकता है। अगर आप देखिए कि इसका अगर सही तरीके से अगर इसका पालन हो रहा है, कोई भी कानून हो, तो उसके फायदे रहते हैं। अब आप देखिए कोई भी, कई व्यक्ति रहते हैं जो भारत के बारे में उल्टा सीधा बोलते रहते हैं, भारत की छवि को नुकसान पहुंचाते रहते हैं, देश की जो अखंड एकता अखंडता है इसको भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो उनके लिए आप देखिए, उन्हें रोकने के लिए कानून अच्छा हो सकता है। लेकिन आप सोचिए कि आप अपने देश के पत्रकार हैं, जो ईमानदार पत्रकार हैं, आपसे सवाल कर रहे हैं, अगर उन पर भी इस तरह का आरोप लगता है तो मुझे लगता है कि ये दुर्भाग्य है और लोकतंत्र के लिए भी आपका ये एक तरह से बुरा दिन कह सकते हैं आप लोग। और भारत तो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र होने की दम भरता है। और वैसे आप लोग देखते हैं कि जो भी लोकतंत्र का सूचकांक आता है, फ्रीडम, प्रेस फ्रीडम इंडेक्स आता है, इनमें हमारी स्थिति कोई अच्छी नहीं है। और आप देखिए कि इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए ये सभी आपके इंडेक्स जारी किए जाते हैं। भले ही आपको संविधान के भाग तीन में आज़ादी दे दी गई हो, मौलिक अधिकार दे दिए गए हों, लेकिन आज भी अगर आप लोग उनका प्रयोग करके देखिए, आपको उठा के जेल में डाल दिया जाता है। ये हकीकत है। देखिए, राजद्रोह कानून को सत्रहवीं शताब्दी में इंग्लैंड में अधिनियमित किया गया था और उस समय विधि निर्माताओं का मानना था कि सरकार के प्रति अच्छी राय देने वा, रखने वाले विचारों को ही केवल अस्तित्व में या सार्वजनिक रूप से उपलब्ध होना चाहिए, क्योंकि गलत राय सरकार और राजशाही दोनों के लिए नकारात्मक प्रभाव उत्पन्न कर सकती है। और इस कानून का मसौदा मूल रूप से अठारह में ब्रिटिश इतिहासकार और राजनीतिज्ञ थॉमस मैकाले द्वारा तैयार किया गया था, लेकिन 1860 में भारतीय दंड संहिता ipc की लागू करने के दौरान इस कानून को ipc में शामिल नहीं किया गया था। वर्तमान में राष्ट्र राजद्रोह कानून की स्थिति भारतीय दंड संहिता की धारा 124 ए के तहत राजद्रोह अपराध है। क्या है? अपराध है। ipc की धारा अगर आप लोग 124 देखें, ए देखें, तो यह कानून राजद्रोह को एक ऐसे अपराध के रूप में परिभाषित क्या करता है, परिभाषित करता है जिसमें किसी व्यक्ति द्वारा भारत में कानूनी तौर पर स्थापित सरकार के प्रति मौखिक लिखित शब्दों द्वारा या संकेतों या दृश्य रूप से में घृणा या अवमानना या उत्तेजना पैदा करने का पर्यटन किया जाता है। और विद्रोह में बेमनस और शत्रुता की सभी भावनाएं शामिल होती हैं। और हालांकि इस खंड के तहत घृणा या अवमानना फै-, फैलाने की कोशिश की, किए बिना की गई टिप्पणी को, टिप्पणियों को अपराध की श्रेणी में शामिल, शामिल नहीं किया जाता है। और आप देखेंगे राजद्रोह के अपराध हेतु अगर दंड की बात करें, सजा की बात करें, तो आप देखेंगे राजद्रोह एक गैर जमानती अपराध है। कैसा है? गैर जमानती अपराध है। राजद्रोह के अपराध में तीन वर्ष से लेकर उम्र कैद तक की सजा हो सकती है और इसके साथ जुर्माना भी लगाया जा सकता है। और इस कानून के तहत आरोपित व्यक्ति को सरकारी नौकरी प्राप्त करने से भी रोका जा सकता है। आरोपित व्यक्ति को पासपोर्ट के बिना रहना, रहना होता है और साथ ही आवश्यकता पड़ने पर उसे न्यायालय में भी पेश होना जरूरी होता है। अगर हम लोग राजद्रोह के कानून के महत्व की बात करें तो उचित प्रतिबंध, भारत का संविधान उचित प्रतिबंध अनुच्छेद उन्नीस दो के तहत निर्धारित करता है, जो व्यक्ति की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार के प्रति जिम्मेदार अभ्यास को सुनिश्चित करता है। साथ ही यह भी सुनिश्चित करता है कि यह सभी नागरिकों के लिए समान रूप से उपलब्ध रहे। आप सभी जानते हैं कि आपको बोलने की स्वतंत्रता दी गई है संविधान के आर्टिकल उन्नीस को अगर आप लोग पढ़ेंगे, लेकिन आप सभी जानते हैं कि आपकी उस पर भी कुछ पाबंदियां लग जाती हैं। अब आपको बोलने की स्वतंत्रता है तो आप लोग गाली देने लग जाइए किसी को, तब आपके संविधानों का क्या होगा, आपके स-, जो मौलिक अधिकार मिले हुए हैं ना संविधान, उनका निलंबित हो जाएंगे और आपको उठा के जेल में डाल दिया जाएगा। आपको संगठन बनाने की स्वतंत्रता मिली हुई है, अब आप एक ऐसा संगठन बना लीजिए जो देश की एकता अखंडता को नुकसान पहुंचाते हो, तब भी उस स्थिति में भी आपको उठा के जेल में डाल दिया जाएगा। एकता और अखंडता बनाए रखना, राजद्रोह कानून सरकार को राष्ट्र विरोधी, अलगाववादी और आतंकवादी तत्वों का मुकाबला करने में भी मदद करता है। राज्य की स्थिरता को बनाए रखना, यदि यह चुनी हुई सरकार को हिंसा और अवैध तरीकों से सरकार को उखाड़ फेंकने के प्रयासों से बचाने में मदद भी करता है। कानून द्वारा स्थापित सरकार का निरंतर अस्तित्व राज्य की स्थिरता के लिए एक अनिवार्य शर्त है। और राजद्रोह कानून से संबंधित मुद्दे देख लीजिए। और अगर आप देखिए कि इस कानून के अगर आपको इस पर कुछ निबंध या आंसर राइटिंग लिखने के लिए कुछ आता है तो आप लोग इसके पॉजिटिव पॉइंट भी लिखिएगा, इन सभी पॉजिटिव पॉइंट को वहाँ ऐड कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। फिर आप लोग क्या करें कि इसके नकारात्मक पॉइंट, नेगेटिव पॉइंट बताने लग जाएं, पॉजिटिव पॉइंट छोड़ दें, ऐसा मत करिएगा। औपनिवेशिक युग का अवशेष। औपनिवेशिक प्रशासकों ने ब्रिटिश नीतियों की आलोचना करने वाले लोगों को रोकने के लिए राजद्रोह कानून का इस्तेमाल किया। और आप देखिए उस समय अंग्रेजों का एक तरह से उद्देश्य ही एक ही था कि भारतीय लोगों का लूटना और आप देखिए यहाँ के लोगों का शोषण करना। तो एक तरह से उस समय की जो परिस्थिति थी, अंग्रेजों का जो आप देखिए अपना उनका हित था, उनको सबको देखकर इस कानून को लाया गया था।
लोकमान्य तिलक, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, भगत सिंह आदि स्वतंत्रता आंदोलन के दिग्गजों को ब्रिटिश शासन के तहत उनके राजद्रोही भाषणों, लेखनों, लेखन और गतिविधियों के लिए दोषी ठहराया गया था। और इस प्रकार राजद्रोह कानून इतना व्यापक उपयोग औपनिवेशिक युग की याद दिलाता है। संविधान सभा का रुख अगर आप देखें तो हमारी जो संविधान सभा थी, तो संविधान सभा संविधान में राजद्रोह को शामिल करने के लिए सहमत नहीं थी। संविधान इसके संविधान सभा हमारी विरोध में थी, इसकी इसे खत्म करने की बात कर रही थी। सदस्यों का तर्क था कि यह भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को बाधित करेगा और उन्होंने एक भी तर्क दिया था कि लोगों के विरोध के वैध और संवैधानिक रूप से गारंटी के अधिकार गारंटीकृत अधिकारों को दबाने के लिए राजद्रोह कानून को एक हथियार के रूप में उपयोग किया जा सकता है और इसका उपयोग अभी किया भी जा रहा है। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय के निर्णयों की अवहेलना, तो आप देखेंगे सर्वोच्च न्यायालय ने उन्नीस सौ बासठ में केदारनाथ सिंह बनाम बिहार राज्य मामले में धारा 124 की 24 की संवैधानिकता पर अपना निर्णय दिया और इसने देशद्रोह की संवैधानिकता को बरकरार रखा, लेकिन इसे अव्यवस्था पैदा करने का इरादा, कानून एवं व्यवस्था की गड़बड़ी तथा हिंसा के लिए उकसाने की गतिविधियों तक सीमित कर दिया था। किसने? हमारे सुप्रीम कोर्ट ने। और इस प्रकार शिक्षाविदों, वकीलों, सामाजिक राजनीतिक कार्यकर्ताओं और छात्रों के खिलाफ देशद्रोह का आरोप लगाना सर्वोच्च न्यायालय के आदेश की अवहेलना है। लोकतांत्रिक मूल्यों का दमन, तो भारत को तेजी से उभरते एक निर्वाचित निरंकुश राज्य के रूप में वर्णित किया जा रहा है और मुख्य रूप से राजद्रोह कानून के कठोर और गणनात्मक उपयोग के कारण। हालिया विकास इसमें देखेंगे तो आप देखेंगे कि फरवरी 2021 में सर्वोच्च न्यायालय ने एक राजनीतिक नेता और छह वरिष्ठ पत्रकारों को उनके खिलाफ दर्ज राजद्रोह के कई मामलों में गिरफ्तारी से संरक्षण भी प्रदान किया था। जून 2021 में सर्वोच्च न्यायालय ने आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा दो तेलुगु समाचार चैनलों चैनलों को जबरदस्ती कार्रवाई से संरक्षण प्रदान करते हुए राजद्रोह की सीमा को परिभाषित करने पर जोर भी दिया था। जुलाई 2021 में आप देखेंगे सर्वोच्च न्यायालय ने एक याचिका दायर की गई थी और इस समय जिसमें देशद्रोह या राजद्रोह कानून पर फिर से विचार करने की मांग की गई थी। न्यायालय ने कहा था कि सरकार के प्रति असंतोष की असंवैधानिक असंवैधानिक रूप से अस्पष्ट परिभाषाओं के आधार पर स्वतंत्र अभिव्यक्ति का अपराधीकरण करने वाला कोई भी कानून अनुच्छेद उन्नीस एक आ के तहत गारंटीकृत अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मौलिक अधिकारों पर अनुचित प्रतिबंध है और संवैधानिक रूप से अनुमेय भाषण पर द्रुत शीतन प्रभाव का कारण बनता है। और आप देखिए मौलिक अधिकार का मतलब क्या रह जाएगा अगर आप सोचिए कि इस तरह का कानून आप पर जबरदस्ती थोप देगा। ipc की धारा 124 ए की उपयोगिता राष्ट्र विरोधी, अलगाववादी और आतंकवादी तत्वों से निपटने में है। हालांकि सरकार के निर्णयों से असहमति आलोचना एक जीवंत लोकतंत्र में मजबूत सार्वजनिक बहस के आवश्यक तत्व हैं और इन्हें देशद्रोह के रूप में नहीं देखा जाना चाहिए। आप लोग वोट देते हैं, आप लोग सरकार को बनाते हैं, नेताओं को चुनते हैं, तो उनसे सवाल करना आपका एक तरह से दायित्व है, आपका कर्तव्य भी है। और नेताओं का आप देखिए कि एक तरह से क्या है, आपका अधिकार है। और नेताओं का कर्तव्य है कि आपके सवालों का जवाब दे, आपके बारे में सोचे। और लेकिन हमारे देश में उल्टा हो जाता है कभी-कभी। उच्च न्यायपा-, उच्च न्यायपालिका को अपनी पर्यवेक्षी शक्तियों का उपयोग मजिस्ट्रेट और पुलिस को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा करने वाले संवैधानिक प्रावधानों के प्रति संवेदनशील बनाने हेतु करना चाहिए। राजद्रोह की परिभाषा को, को केवल भारत की क्षेत्रीय अखंडता के साथ साथ देश की संप्रभुता से संबंधित मुद्दों को शामिल करके के संदर्भ में संकुचित किया जाना चाहिए। देशद्रोह कानून के मनमाने इस्तेमाल के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए सामाजिक समा-, नागरिक समाज को पहल करनी चाहिए। तो यही कहानी है राजद्रोह की। क्या क्या है? राजद्रोह या राष्ट्रद्रोह की कहानी। और जो नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ये रिपोर्ट जो जारी करती है ना, इसकी स्थापना 11 मार्च 1986 को हुई थी, नेशनल क्राइम रिपोर्ट की ब्यूरो की। और इस तरह के संगठनों से भी क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है, तो जब भी इस तरह के संगठन चर्चा में आते हैं तो उनके बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास जरूर रखा करिएगा, ठीक है। चलिए हम लोग मिलते रहेंगे, हम लोग कहाँ जाने वाले हैं। आप लोग इस तरह के टॉपिक जब भी चर्चा में रहते हैं तो आप लोग देख लिया करिएगा और उनके बारे में एक नोट्स बनाकर अपने पास जरूर रखा करिएगा।